तो हे गाइस कैसे हो आप सब? GamingNews15K here and welcome back to another interesting news video. Guys ये वीडियो में आगे मैं आपको scout एंड ghatak bhai का पूरा MATTER एक्सप्लेन करने वाला हूँ, कहाँ से वो शुरू हुआ एंड अभी तक हमको इसके ऊपर क्या रिएक्शन देखने को मिले हैं। बट उससे पहले देख लेते हैं कल का टॉप कमेंट जो कि निकल कर आता है भविष्य वक्ता क्लच गॉड की तरफ से। किस किस को लगता है आज जोनाथन की वॉचिंग हंड्रेड के प्लस जाएगी? एंड गाइस यही चीज के रिलेटेड चलो आगे वीडियो में बात करते हैं। एनीवेज गाइस चलो फटाफट से देखते हैं पहली अपडेट जो कि निकल कर आती है जोनाथन की तरफ से। तो गाइस जैसा कि आपको भी ऑलरेडी पता है, कुछ टाइम पहले तक हमको Godlike की तरफ से ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रही थी। तो कल लो परफॉर्मेंस टाइम के रिलेटेड जोनाथन ने रिएक्ट किया एंड क्या वो टाइम पर जोनाथन इतना ज्यादा लो फील कर रहे थे कि ही इवन क्राइड। एग्जैक्टली जोनाथन ने जो कहा आप खुद ही देख लीजिए।
मैं लिटरली पता है हर दिन कितने बजे उठता था ग्यारह बजे। ग्यारह बजे उठ के नॉन स्टॉप ग्राइंड ग्यारह बजे से लेके रात तक। तो बिल्कुल लाइक बहुत यार जो अपन गए थे नीचे एज अ टीम, बट अभी अच्छा लग रहा है। ये एक, अ, बोल सकते हैं गाइस जो कि आप, अ, हमने जीता, it was a confident boost बोल सकते हैं, like to boost our confident, confidence. अभी मेन हमारा फोकस आपको ही पता है जो कि, अ, जो भी अप-, अपकमिंग ऑफिशियल टोनी होगा तो उसके लिए होगा। अभी भाई ग्राइंड ऑन हो गई। भाई मैं भी सच बोलूँ ना गाइस, एक टाइम आ गया था कि मैं बहुत मतलब बहुत लो फील कर रहा था, सच बोलूँ। और ये थोड़े दिन पहले की ही थी, अ, ये बात। इतना लो फील कर रहा था ना, मैं बोल नहीं सकता आपको कि कैसा टाइम मैंने ये किया हो। बट यार आप लोग के जो प्यार वाले मैसेज थे वो सब, वो लिटरली you know motivate किए मुझे, मोटिवेट किया मुझे कि जॉनी क्या हो गया, उठ, मारना है सबको। बोल नहीं सकता गाइस मैं कितना लो फील कर रहा था, सिर्फ अपने बंदे जो है उनको ही पता है कि क्या है क्या नहीं। मैं लिटरली गाइस सच बोलूँ ना, बोल नहीं, बोल नहीं रहा यार।
एंड गाइस अगर जोनाथन की कल की लाइव स्ट्रीम के रिलेटेड हम बात करें तो वहां पर तीन बार उनकी वॉचिंग हंड्रेड के क्रॉस की थी एंड मैक्सिमम वॉचिंग इसमें गई थी one lakh nineteen thousand. And फिर वो चीज पर रिएक्ट करते हुए जोनाथन ने ये कहा, love you all, you guys are my everything. And guys ये लाइव स्ट्रीम अभी गेमिंग में हैशटैग वन ट्रेंड भी कर रही है, जिस पर जोनाथन ने ये कहा, blessed with the best, this could not be possible without you guys. And साथ ही में आप उनका लाइव रिएक्शन भी देखिए।
Damn, one lakh fifteen thousand watching guys. जो लोग भी नए चैनल पे, make sure you drop that like and subscribe button. Thank you, thank you, thank you so much for your lovely support, bro. Guys, can we have some 115k OP in the chat? Woo! Let's freaking go!
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है scout एंड ghatak bhai के रिलेटेड। तो गाइस जैसा कि आपको ऑलरेडी पता ही है, आईक्यू प्रो सीरीज का Champion बनी है टीम Godlike. एंड क्योंकि अदर टूर्नामेंट्स में हमको ब्लाइंड की तरफ से काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही थी, जहां पर वो ऑलमोस्ट टॉप फाइव में तो रहते ही हैं, बट ये टूर्नामेंट में वो रही है हैशटैग एट्थ पर एंड टीम soul है हैशटैग सेवन पर। तो गाइस ये चीज के रिलेटेड रिएक्ट करते हुए scout ने कुछ ये कहा था।
वैसे तो ये tournament no offence to anyone, ये ब्लाइंड लोग जीडीआर लोग अच्छा नहीं खेले, लोग ने बहुत हल्के में खेला। तुम देखो ना, ब्लाइंड लोग बहुत अच्छा खेलते हैं। ब्लाइंड ये दिखता है वे, ये टूर्नामेंट इतना कुछ खास नहीं खेले उन्होंने। उनके टूर्नामेंट का टाइमिंग भी तो ऑफ टाइम चल रहा था। मेरे को जो लगता है जीडीआर या फिर ब्लाइंड टॉप थ्री नहीं है, मतलब या फिर soul टॉप थ्री नहीं है, तो मेरे को ऐसा लगता है जो हल्के में खेले। मैं ये नहीं बोलूँ जो खराब कर रहे थे टूर्नामेंट चूतिया, नहीं, टूर्नामेंट अच्छा है। टीम्स मेरे हिसाब से जीडीआर और ब्लाइंड इतना सीरियस नहीं खेली इसको। I personally feel that.
And guys इसके बाद कल ghatak bhai लाइव आए थे जहां पर उन्होंने ये सेम चीज के रिलेटेड बात की, क्या ये टूर्नामेंट में टीम्स हल्के में खेल रही थी। तो एग्जैक्टली जो ghatak bhai ने कहा आप देखिए।
छोटी जीत हो या बड़ी जीत हो, जीत जीत होती है।
और 180 के वॉचिंग तो बड़ी जीत थी।
जो टूर्नामेंट में हम लोग जीते वो टूर्नामेंट में इंडिया की बेस्ट टीम्स खेल रही थी हमारे हिसाब से सोलह, जिस हिसाब से स्लॉट डिस्ट्रीब्यूशन होता है, और जिसको भी लगता है कि ये टूर्नामेंट सीरियस नहीं था तो वो टीम्स ने अपना स्लॉट खाली करना चाहिए और किसी और टीम को स्लॉट देना चाहिए। मतलब जो टीम डिजर्विंग उनको लगता है ना कि भाई आके सीरियस खेलेगी, वो टीम्स को स्लॉट देना चाहिए। देखो भाई, बहुत सारे लोगों ने मुझे टैग किया है कि बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी चीज़ें बोली है करके कि सीरियसली नहीं खेले, तो वही बोल रहा हूँ कि सीरियसली अगर नहीं खेलना है तो अपना स्लॉट खाली कर दो और जो डिजर्विंग टीम से उनको स्लॉट दे दो, वो सीरियस खेलेगी टूर्नामेंट। तो ये सीरियसनेस का गाना यहाँ पे मत गाओ। टूर्नामेंट लोग क्यों खेलते हैं? जीतने के लिए खेलते हैं, और इतनी ऑडियंस जब देख रही है ना टूर्नामेंट, तो एक मोटिवेशन मिलना चाहिए हर प्लेयर को। गाइस, किसी को अपने चैट में कुछ भी टॉक्सिसिटी मत फैलाओ, किसी के बारे में कुछ मत बोलो, किसी दूसरे और के बारे बंदे के बारे में, चाहे वो कितना भी बोल ले अपने बारे में, इनडायरेक्टली बोल ले, डायरेक्टली बोल ले, उसके बोलने से मत यार, उसके गेम से मतलब गेम से जज करो वो बंदे को, वो बोलता बहुत है। <laughs> छोड़ो छोड़ो, मैं भी क्यों बोल रहा हूँ यार।
एंड गाइस इसके बाद जब scout लाइव आए तो उन्होंने अगेन ये चीज के रिलेटेड रिएक्ट करते हुए फिर ये कहा,
टारगेट किया घातक ने इंस्टा लाइव। अरे मैंने देखा यार, मिसअंडरस्टैंडिंग होगी ब्रो, क्या यार हर चीज़ थोड़ी किसी को टारगेट करने के लिए होता है यार। मैंने जो बोला था ना कि टूर्नामेंट के बारे में, भाई वो मैंने फोर्थ फिफ्थ मैच में बोला था, मैंने देखा पॉइंट टेबल कि अरे भाई ये तो सारे टॉप टीम्स तो नीचे है, ये कैसे नहीं चल रहा है भाई। लौंडे इतने जल्दी ऑफेंड हो जाते मुझे ये नहीं पता आज के डेट पे। जब सब चीज़ें शांति होती है बीच में आग कोई ना कोई डाल ही देता है। देखो मैं आपको चलो अब सब लोग सब लोग ने अपना अपना स्टोरी वोरी डाल के अपना ज्ञान दे दिया, तो मैं भी अपना एक स्टेटमेंट दे ही देता हूँ कि भाई और बहनों जो भी लोग ऑफेंड हुए ऑफेंड मत होइए, क्योंकि हमने वो चीज़ फोर्थ या फिफ्थ मतलब जब गॉडल जीती भी नहीं थी उस टाइम पे हमने बोल दिया था कि यार I think यहाँ पे शायद टूर्नामेंट में जो टॉप टीम सीरियस नहीं खेली, हम तो सीरियस खेल रहे थे, हम नहीं कर पाए, हम इसलिए सेकंड पेज पे आए, हम अपना बेस्ट दे रहे थे, हम हमसे हो नहीं पाया तो हम नीचे आए, हम इतना अच्छा नहीं खेल पाए। तो मैंने ये नहीं बोला कि मैं कभी सीरियस नहीं खेला, मैंने बोला कि यार जो टॉप टीम्स वो सीरियस नहीं खेल रही है, हम थोड़ी ऐसे बोले कि हम सीरियस नहीं खेले, हम सीरियस खेलते तो हम फर्स्ट आ जाते, नहीं भाई हमसे नहीं हो पाया, तो इसमें कोई स्ट्रेस नहीं यार, हम तो बस मैंने अपना इन जनरल बोला, उस टाइम पे ओवर भी जीत सकती थी। हर चीज़ को खुद पे ऑफेंड लेना बंद करो चीज़ें, प्लीज़ अंडरस्टैंड।
अब गाइस अगर ये चीज के रिलेटेड हमको कोई और अपडेट देखने को मिलती है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। और गाइस नेक्स्ट अपडेट है टीम soul के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है global e sport fight night the arena champ season two के रिलेटेड। तो गाइस जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि फाइट नाइट करके एक टीडीएम का टूर्नामेंट होने वाला है जिसमें हमको टोटल 32 टीम्स देखने को मिली थी एंड कल इसके Champion बन गए हैं टीम soul. एंड इसके रिलेटेड एक पोस्ट भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो जहां पर टीम soul की तरफ से खेले थे गोब्लिन एंड नियो। सो या guys many congratulation to team soul. और गाइस टीम soul के रिलेटेड बात कर ही रहे हैं तो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है soul के अनाउंसमेंट के रिलेटेड। तो गाइस पिछले काफी टाइम से soul नियो की अनाउंसमेंट वीडियो का लोग वेट कर रहे हैं जिसके रिलेटेड आज फाइनली टीम soul के कोच अमित ने रिएक्ट किया, तो आप देखिए।
Full video announcement when record हुई है, वो कब आएगी वीडियो? बहुत सेक्सी सी वीडियो रिकॉर्ड हुई है वैसे तो।
ओमेगा फुल ऑन सीरियस भाई वो होना ही पड़ता है यार। टीम में कोई एक बंदा तो दो बंदे तो मतलब ऐसे होने चाहिए जो लिटरल गेम के लिए एकदम सीरियस हो।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट है Godlike के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है Godlike के को-ओनर अमर की तरफ से। तो गाइस पिछले कुछ टाइम से कुछ लोग अमर जब भी लाइव आते हैं वहां पर ये स्पैम करते हैं कि भाई Godlike का एनालिस्ट हमको कब तक देखने को मिलेगा, जिस पर फाइनली इन्होंने रिएक्ट करते हुए कल ये कहा,
एनालिस्ट अनाउंसमेंट कब? अरे भाई अभी नहीं, same team same dream no changes. आप समझ नहीं रहे हो, वो एक बैड फेज था गाइज। वो वो टाइम पे आप जो भी बोल रहे थे, लिटरली हमको तो इतना टैग आ रहा था ना भाई, बहुत ज़्यादा टैग आ रहे थे। बट ठीक है, क्योंकि अभी उसको एक अच्छा परफॉर्मेंस से आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दे सकता था। आ गया थोड़े टाइम बाद ही सही, बट
अब गाइस Godlike के रिलेटेड बात कर ही रहे हैं तो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है Godlike एंड s8ul के रिलेटेड। तो गाइस अमर की वो सेम लाइव स्ट्रीम पर किसी ने उनसे ये पूछा कि हमको Godlike एंड s8ul का कोलैबोरेशन देखने को मिलने वाला है, जैसे कि गाइस हमने प्रीवियस एक वीडियो में देखा था जहां पर s8ul की लाइनअप हमको bgmi में देखने को मिल सकती है। तो फिर उस पर रिएक्ट करते हुए अमर ने ये कहा।
ओम भाटी ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है ghatak bhai के रिलेटेड। तो गाइस कुछ टाइम पहले ghatak bhai ने घातक इनविटेशनल करके bgmi का एक टूर्नामेंट को अनाउंस किया था for under gods, but still अभी तक भी उसके रिलेटेड हमको कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिली है। बट कल जब ghatak bhai लाइव आए थे तो वहां पर उन्होंने ये चीज के रिलेटेड भी रिएक्ट किया, तो आप देखिए।
इसके बारे में बताऊंगा जब यूट्यूब लाइव जाऊंगा ना मैं, उसके बारे में भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो भी बताऊंगा मैं। और वो टूर्नामेंट होगा, टेंशन मतलब उसकी भी उसकी भी अनाउंसमेंट मैं करूंगा जल्दी। वो टूर्नामेंट मैंने अनाउंस किया था, वो किसने मेरे को अनाउंस करने बोला था, उसका प्राइस पूल भी डिसाइड था, प्लस चार पांच फोन भी वो देने वाले थे। बट वो बाद में मुझे पता चला कि वो उनका एक पर्सनल एजेंडा था उसके पीछे, वो एक प्लेटफॉर्म था, ठीक है। उसके बारे में भी जब मैं स्ट्रीम पे जाऊंगा वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा आपको, ठीक है।
और गाइस bgmi के टूर्नामेंट के रिलेटेड बात कर ही रहे हैं तो नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है विलेजर ई स्पोर्ट प्रो इनविटेशनल के रिलेटेड। तो गाइस आपको याद होगा प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था लीग क्वालिफायर्स में ये सभी टीम्स खेलने वाली हैं एंड यहाँ से जो भी टॉप एट टीम्स होगी उनको लीग स्टेज के आठ स्लॉट्स मिलेंगे। तो गाइस फाइनली वो एट टीम्स कंफर्म हो गई है एंड वो आप ऑलरेडी स्क्रीन पर देख सकते हो। और गाइस नेक्स्ट अपडेट है s8ul मर्च के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है goldy bhai की तरफ से। तो गाइस कल जब goldy bhai लाइव आए थे वहां पर काफी सारे लोग उनसे ये पूछ रहे थे कि भाई s8ul की मर्च हमको वापस से कब तक देखने को मिलेगी, जिस पर रिएक्ट करते हुए फिर goldy bhai ने ये कहा,
s8ul मर्च कब का गोल्डी? हम लोग 28 तारीख को लॉन्च कर रहे हैं s8ul मर्च। 28 of July will be launching s8ul merch and first thirty Goldy कैसे हो? And first of August it will be for sale for everyone. 28 को ऑफलाइन बिकेगा, वो कहाँ बिकेगा वो जल्द आप लोग को पता चल जाएगा।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है स्काई ई स्पोर्ट bgmi के लैन इवेंट के रिलेटेड। तो गाइस कल किसी ने मुझसे ये पूछा क्या bgmi का लैन हमको बेंगलोर में देखने को मिलेगा, जिस पर उन्होंने ये कहा most likely we will host bgmi LAN event in Bangalore. तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड आप सब्सक्राइब करके हमारी फैमिली ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।